मुझा बताईए कंपनी के एहम advertisers ने भी महंगाई के बढ़त के चलते अपने ad खर्च में कमी की जिसे की Sun TV को नुकसान जहिलना पड़ रहा है उसके अलावा subscription revenue की भी बात करेंगे तो वहाँ पर भी 2% की गिरावट इस बार कंपनी में दर्ज हुई है मुनाफ़ा और कामकाजी मुनाफ़ा सपाट है और FI 22 से 24 के बीच मुनाफ़े में और 6% की ग्रोथ का अनुमान भी बताया जा रहा है कुछ और भी दिक्कते हैं कंपनी के साथ बड़ते competition को भी face नहीं कर पा रही है इनके जो peers है इनके जो प्रत्यतनी है वो OTT में काफी जादा निवेश कर रहे हैं वही Sun TV का इतना निवेश नहीं है इस वज़े से अगर Tamil viewership के market share को देखें तो कंपनी का जो market share है वो 55% से घटकर अब 40% हो चुका है इसके अलावा कंपनी की तरफ से ठी तरीके से कोई disclosure भी नहीं आता है कि कौन कॉल में भी जादा कुछ एहम जानकारिया नहीं मिलती इसके चलते भी निवेशक नाराज दिखाई दे रहे हैं और इसी का मानना इनी सब कारणों के चलते हम देख रहे हैं कि Sun TV में भारी गिरावट है अगर आय का trend हम देखेंगे तो quarter 2 इस बार जो आय आई है वो आपके सबसे निशले सरपर देखने को मिल रहे हैं करीब 796 करोड इस बार कंपनी ने आय रेजिस्टर की है और कामकाजी मुनाफ़ा भी देखेंगे अगर हम तो quarter on quarter 31% की growth इस बार दरज हुई है तो financials में कमजोरी और बढ़ते competition के चलते हम देख रहे हैं कि stock में आज ये काफी ज़्यादा गिरावट है और राइट ठीक है पुजा बहुत बात शुक्रिया आप ये सारे Qs हमें समझाने के लिए बहुत बात शुक्रिया अगर इस पर्टिकुलर कमपणी को देखे तो मैंने कई बार देखा है कि ये अच्छे टेखनिकल ब्रेकाउट पे एक reversal signal दे देता है और डाउन होता है तो उसमें का पोड अक्टिविटी आजाती है तो काफी एक zigzag sort of pattern बनता है इसमें या तो एक whimsical pattern बनता है जिसमें कई बार traders trap होते है और इस बार मुझे लगता है कि काफी अच्छे breakout के बावजूद ये stock गिरा है अब मुझे लगता है कि BTSC तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए विकाज के दिन में 8-9% ये stock गिरा है शायद हमें लगता है कि ये stock यहां से 480 या 490 के range के करीब आके वहाँ पे सेटल हो सकता है तो STVTB करना advisable नहीं क्योंकि काफी गिर चुका है पोरे दिन में बट अगर कोई rebound अगर आता है तो बिल्कुल इसे short करके चले close to 510, 515 इसमें short करके चले targets रखे 480 के करीब का